अमेठी से इस वक्त की बड़ी खबर साइबर ठगों ने मोबाइल बीमा बता कर खाते से उड़ाए रूपए अंजनी कुमार पांडे के साथ हुई 22,000 की साइबर ठगी जगदीजपूर थाना के दोमाडी गाउं का है मामला अमेठी से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आरे जहां थाना जगदीजपूर के दोमाडी गाउं के रहने वाले अंजनी कुमार पांडे के साथ साइबर ठगों ने धोखा धड़ी करते हुए उनके खाते से 22,000 रुपए निकाल लिए साइबर ठगों ने पहले अंजनी कुमार को फोन करके मोबाइल बीमा करने की बात कही और उसके बाद उनके मोबाइल पर OTP भेज कर दो बार में लगबग 22,000 रुपए उड़ा दिये जिसकी शिकायत अंजनी कुमार ने साइबर सिल और जगदीजपूर ठाना पुलिस से की है आपका जी जीवन भीमा कर रहा हूं इसका क्या कहिते मोबाइल का उसके बाद अगर आपकी मोबाइल खो जाती है या कोई गरबड़ी या जाती है तो आपको कमपनी जो है इसका रिस्पॉंस देगी उसके बाद बच्चों ने वहां से कहा ठीक है हमारे पापा का मोबाइल खो गया था तो इस वज़ा से बच्चे भी थोड़ा साहित हो गए 11 रुपए का नाम सुनके इतना सस्ता हो रहा है उसके बाद उनने ओपीडी मांगी बच्चों ने ओपीडी दे दिया उससे हमारे में दो बार में ट्रांजेस्ट्रन में पैसा कट गया एक बार में 9999 और दूसरे ट्रांजेस्ट्न में 12,110 रुपए कट लिया अब जब हमें मोबाइल हमारे पास आया तो हमने देखा तो उसमें हमारे बैलेंस पे 600 रुपए बचा उसके बाद मैं जाके खाने पे फाई यार किया अनलाइन भी किया हूँ उसके बाद सर्वर क्राइम के यहां भी जोन करके मैंने फाई यार किया है और इसकी सिकाइदा आपने अधिकारियों से कर दिया हूँ बैंक में भी कहा था बैंक वालों ने कहा हमारे हंडर में कुछ नहीं कि यह आपकी मोबाइल से हुआ है इस वज़ा से मैं अब आप लोगों के मार्धियम से अपनी मदद चाहत राहत सेवा संस्थान सर्व मानव अधिकार मानवता के लिए पढ़ते कदम में आप भी अपना सेयोग करें सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल न्यूस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकॉन जरूर दबाएं और हाँ खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें